दोस्तों, मेरे YouTube चैनल IOCE की आज की इस वीडियो से HTML की शुरुआत की जा रही है। तो यदि आप HTML सीखना चाहते हैं तो मैं आपसे यही कहूँगा कि आप इस पूरी जो वीडियो है, इस वीडियो के सीरीज़ को ज़रूर ज्वाइन करें और बारी बारी से वीडियोस को देखते रहें। मुझे यकीन है कि जब तक यह वीडियो समाप्त होगी, आपको HTML के संबंध में पूरी जानकारी हो जाएगी। तो चलिए आपके विशेष समय को नष्ट नहीं करते हैं और आज HTML का एक साधारण सा परिचय मैं आपको अपनी इस वीडियो के साथ रखता हूं। HTML वेब डेवलपमेंट में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यह एक मानक भाषा है जिसका उपयोग वेब पेज बनाने, एडिट करने और जानकारी को प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है। HTML वेब डेवलपमेंट में बहुत बड़ी उपयोगिता निभाता है क्योंकि यह एक सरल और आसानी से समझ में आने वाली भाषा है। यह टैग का उपयोग करके अपनी जटिलताओं को संगठित करने की अनुमति देता है। ये टैग वेब पेज में अलग-अलग एलिमेंट को निर्देशित करने का कार्य करते हैं, जैसे में हेडिंग हो गया, पैराग्राफ हो गया, इमेजेस हो गए, हाइपरलिंकिंग हो गई इत्यादि। HTML का उपयोग करके आप अपने वेब पेज को आकर्षक और प्रभावी बना सकते हैं। आप अपने टेक्स्ट को रंगीन बनाने के लिए CSS का उपयोग कर सकते हैं और एक मंच प्रदान कर सकते हैं, मतलब कि एक प्लेटफॉर्म प्रदान कर सकते हैं, जिसके माध्यम से ट्रांसलेशन, सर्च और कन्वर्सेशन और इस तरह के अन्य कार्य आसानी से किए जा सकते हैं। आइए अब HTML की परिभाषा और इसके महत्व को समझते हैं। आज आपके द्वारा देखे जाने वाले अधिकतम वेब पेज HTML का उपयोग करते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, HTML का full form hyper text markup language होता है, जो इंटरनेट की दुनिया में बिल्डिंग ब्लॉक के रूप में कार्य करता है। यह वह भाषा है जिसे वेब ब्राउजर समझता है और इस पूरी दुनिया में वेबसाइट के निर्माण में इसका उपयोग किया जाता है। अगर आप वेबसाइट बनाना चाहते हैं तो आपको HTML के विषय में जानना बहुत जरूरी है। HTML एक मार्कअप भाषा है जो वेब पेज की सामग्री का निर्माण करती है, जिसकी वजह से टेक्स्ट, इमेज, मल्टीमीडिया और हाइपरलिंकिंग को आसानी से एकीकृत करने में सक्षम बनाया जा सकता है। यह सूचनाओं को व्यवस्थित करने और प्रस्तुत करने के लिए एक मानक प्रारूप प्रदान करता है। विभिन्न प्लेटफार्मों और उपकरणों की निरंतरता और पहुंच सुनिश्चित कराता है। आइए अब वेबसाइट विकास के लिए HTML को समझने का क्या महत्व है, इसको देखते हैं। तो HTML की शुरुआत 1990 के दशक में हुई थी और अपने स्थापना के बाद से ही इसने एक लंबा सफर तय किया है। पिछले कुछ वर्षों में इसमें कई संशोधन हुए हैं और वर्तमान में इसका जो संस्करण उपयोग किया जा रहा है उसको HTML5 के नाम से जाना जाता है। इन संशोधनों का परिणाम है कि वर्तमान में HTML पर कार्य करना काफी आसान और काफी तेज परिणाम देने वाला हो गया है। आइए अब आर्टिकल की संरचना का एक संक्षिप्त अवलोकन कर लेते हैं। तो HTML के साथ काम करने के लिए इसके मूलभूत कंपोनेंट्स को समझना होगा। HTML के एलिमेंट्स, टैग्स और एट्रीब्यूट्स एक वेब पेज के भीतर सामग्री की संरचना और वर्णन करने के लिए उपयोग किए जाने वाले बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं। एलिमेंट्स को टैग्स के द्वारा दर्शाया जाता है, जो कि एंगल ब्रैकेट में लिखे जाते हैं। IOCE की आने वाली वीडियोस में हम जानेंगे कि HTML क्या होता है। HTML में आमतौर पर उपयोग किए जाने वाले विभिन्न प्रकार के टैग्स और एट्रीब्यूट्स के साथ सर्च इंजनों के लिए वेबसाइट को अनुकूलित करने के लिए इसकी, इसका क्या महत्व होता है इसको जानेंगे। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा इंतजार करना होगा और जल्द ही इसकी जो अगली वीडियो है मैं आपके साथ शेयर करूंगा। दोस्तों, यदि आपको कोडिंग बिल्कुल नहीं आती है तो मैं आपसे यही कहूंगा कि आप परेशान बिल्कुल न हो। आने वाली वीडियोस को आप बारी-बारी से ध्यान से देखते रहें। निश्चित रूप से थोड़े ही समय में HTML एक ऐसी आसान लैंग्वेज है कि जो बड़े आसानी से आपको समझ में आ जाएगी और आप अच्छे तरीके से काम कर पाएंगे। लेकिन हाँ, इसके लिए ज़रूरी यह है कि आप किसी भी वीडियो को मिस न करें। तो यदि आप HTML सीखना चाहते हैं तो मैं आपसे यही कहूंगा कि आप हमारे इस चैनल IOCE को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लें। यदि आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और वीडियो के कमेंट सेक्शन में यदि आपके कोई सवाल हैं तो आप वो जरूर पूछ सकते हैं। मेरा प्रयास होगा कि जितना जल्दी से जल्दी हो सके मैं आपके प्रश्नों का उत्तर दे सकूं। अब इसी के साथ मैं अपनी इस वीडियो को समाप्त करता हूं। आपने अपना कीमती समय हमें दिया है, इसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूं। धन्यवाद। Thank you very much.